सभी साथियों का स्वागत है आपके अपने YouTube channel access academy पर। दोस्तों 12460 शिक्षक भर्ती मामले में सुप्रीम कोर्ट सुनवाई से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट निकलकर सामने आ रही है, जिसको आप सभी के साथ इस वीडियो के माध्यम से डिस्कस करेंगे। आप सभी से निवेदन है कि वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है, प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पर पहली बार विजिट करें, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे के लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों जैसा कि आप सब लोग जानते हैं, बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती मामला आज सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई के लिए कोर्ट नंबर आठ में सीरियल नंबर एक सौ नौ पर लिस्टेड था। बहुत कम उम्मीद थी कि बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती मामला आज सुनवाई के लिए टेकअप हो, लेकिन जिस तरीके से बड़े केसेस ने पिछली सुनवाइयों में टाइम कंज्यूम किया था, आज उन केसेस ने ज़्यादा टाइम सुप्रीम कोर्ट का कंज्यूम नहीं किया है और इसी वजह से बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती मामले पर आज सुनवाई हुई है। और आप सभी को बता दें, सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई समाप्त हो चुकी है और जो अपडेट निकलकर सामने आ रही है उसको विस्तार पूर्वक इस वीडियो के माध्यम से आप सभी के साथ शेयर करेंगे। आप सभी लोग पेशेंस पूर्वक वीडियो में अंत तक बने रहें। दोस्तों आप सभी को बता दें, बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती मामला जैसे ही सुनवाई के लिए टेकअप हुआ, सबसे पहले विपक्ष के अधिवक्ता पटवालिया सर को कोर्ट की तरफ से आवाज दी गई, लेकिन पटवालिया सर कोर्ट में उपस्थित नहीं थे। उसके बाद में आप सभी को बता दें, स्टेट की तरफ से ऐश्वर्या भाटी मैम ने बोलना शुरू किया और ऐश्वर्या भाटी मैम की तरफ से कोर्ट को सारी चीजें एक्सप्लेन की गई। कोर्ट ने जो आर्डर दिया था चयनित अभ्यर्थियों के स्कूल आवंटन को लेकर के, उस पर भी उनकी तरफ से पक्ष रखा गया। इसके बाद में आप सभी को बता दें, अन्य अधिवक्ताओं की तरफ से बोलते हुए जो सुप्रीम कोर्ट को कन्विंस करने का प्रयास किया गया, लेकिन यहां पर जो इंपॉर्टेंट चीजें आज की सुनवाई से निकलकर सामने आई हैं वो ये हैं कि 12,460 शिक्षक भर्ती में अभी भी सात सौ इक्यासी पद रिक्त हैं जिन पर 3rd counselling कराई जा सकती है। हालांकि आज सरकारी अधिवक्ता की तरफ से 3rd counselling कराने और रिक्त पदों को भरने संबंधी किसी भी प्रकार का डायरेक्शन लेने का सुप्रीम कोर्ट से आग्रह नहीं किया गया। केवल सुप्रीम कोर्ट को कन्विंस करने का काम विपक्षी अधिवक्ताओं की तरफ से किया गया, लेकिन किसी भी प्रकार से आज कोर्ट को कन्विंस करने में विपक्षी अधिवक्ता पूरी तरीके से विफल रहे। वहीं आप सभी को बता दें तो रिक्त पदों की संख्या एग्जैक्ट निकलकर आ चुकी है सात सौ इक्यासी है और इस पर 3rd counselling होगी। इसके साथ साथ सेकंड counselling को पूरी तरीके से गलत ठहराते हुए कुछ आर्गुमेंट सुप्रीम कोर्ट के अंदर आज किए गए और कहा गया कि जो second counselling open to all की गई है वो पूरी तरीके से फर्जी है और ये रद्द की जानी चाहिए। हालांकि इस आर्गुमेंट से सुप्रीम कोर्ट कन्विंस नजर नहीं आई और आज की सुनवाई को कहीं ना कहीं second counselling open to all जो रद्द करने वाली बात कर रहे थे अधिवक्ता, उनको सुप्रीम कोर्ट की तरफ से पूरी तरीके से नजरअंदाज किया गया और इस तरीके से सुप्रीम कोर्ट की तरफ से अगली डेट दे दी गई है इस मामले पर, और वो डेट नवंबर के थर्ड वीक में वेडनेसडे टू सैटरडे के बीच किसी भी दिन लगाने के लिए बोला गया है। तो कुल मिलाकर के आप सभी साथियों को बता दें, 12,460 शिक्षक भर्ती मामले में आज की जो सुप्रीम कोर्ट सुनवाई रही है, सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि आज की सुनवाई पर केस टेकअप हुआ और केस टेकअप टेकअप होने के बाद ये चीजें क्लियर हुई कि भर्ती में सात सौ इक्यासी पद रिक्त हैं जिन पर 3rd counselling कराई जा सकती है। बाकी आज किसी प्रकार का कोई भी आदेश पारित नहीं किया गया, ना तो 3rd counselling कराने को लेकर के सरकार को डायरेक्शन मिला है, ना ही second counselling open to all रद्द कराने को लेकर के कोर्ट कन्वेंस नजर आई और इस पर किसी भी प्रकार का कोई रिमार्क किया गया है कोर्ट की तरफ से। सीधे से कोर्ट की तरफ से बोल दिया गया है कि आपकी डेट हम नवंबर के थर्ड वीक में लगा रहे हैं और थर्ड वीक में आप लेकर के आइए अपने मैटर को और वहां पर फिर इसे सुना जाता है। तो कुल मिलाकर के आप सभी को बता दें, 12,460 शिक्षक भर्ती में एक बार फिर से दो महीने से अधिक समय की डेट मिल गई है और तब तक यहां पर विभाग की तरफ से जो चयनित अभ्यर्थी हैं जिनका स्कूल आवंटन हो चुका है उन सभी की salary निर्गत करते हुए उनकी नियुक्ति को मजबूत किया जाएगा। लेकिन आज की सुनवाई से एक बात पूरी तरीके से फिक्स हो चुकी है कि second counselling open to all रद्द होने नहीं जा रही है सुप्रीम कोर्ट से, और सुप्रीम कोर्ट से जो रिक्त पद हैं उन पर नियुक्ति का आदेश मिल जाएगा अगली सुनवाई में, ये पूरी उम्मीद है। और इसी के साथ साथ आप सभी को बता दें, जब second counselling open to all रद्द कराने की मांग जो है उसको नजरअंदाज कोर्ट की तरफ से किया गया, तो याची लाभ के लिए भी प्रयास किया गया और मेरिटोरियस कैंडिडेट जिनकी अच्छी कट ऑफ है उनके लिए याची लाभ का भी प्रयास किया गया, लेकिन इन सभी मुद्दों को बिल्कुल इग्नोर कर दिया गया और कोर्ट की तरफ से स्पष्ट कहा गया कि आप अपना मैटर अब जो है नवंबर में लेकर के आइए और सुनते हैं कि आपको और देखते हैं क्या इस मामले का समाधान हो सकता है, वो समाधान प्रस्तुत किया जाएगा। तो कुल मिलाकर के बारह हजार चार सौ साठ शिक्षक भर्ती मामले में आज की सुनवाई बहुत ही सकारात्मक और पॉजिटिव रही। अब उम्मीद करेंगे कि जो नियुक्ति पत्र होल्ड वाले हमारे भाई बहन हैं, विभाग उनके लिए जो है अब आगे की कार्रवाई सुनिश्चित करेगा और उनके नियुक्ति पत्र रिलीज करते हुए उनके स्कूल आवंटन की प्रक्रिया को जो है आगे बढ़ाएगा, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ना तो किसी प्रकार का कोई आदेश जारी हुआ है, ना तो किसी प्रकार की कोई रोक लगाई गई है और ना ही रिक्त पदों को भरने का डायरेक्शन दिया गया है। अब आप सभी को बता दें, रिक्त पदों का डायरेक्शन नहीं है, लेकिन रिक्त पद भर नहीं सकता है बेसिक शिक्षा विभाग, क्योंकि अब ये पद तभी भरे जाएंगे जब केस डिसाइड हो जाएगा। इस बीच में 3rd counselling की कोई संभावना नहीं है। सुप्रीम कोर्ट का फाइनल आदेश आने के बाद ही इन रिक्त पदों को भरा जाएगा। तो आज की सुनवाई बहुत ही महत्वपूर्ण थी, जो पॉइंट टू पॉइंट चीजें सुप्रीम कोर्ट के अंदर घटित हुई उसको हमने एक्सप्लेन किया है। उम्मीद करते हैं कि आप सभी को यह जानकारी अच्छी लगी होगी। बाकी आज की सुप्रीम कोर्ट सुनवाई का जब आर्डर आएगा ऑफिशियल रूप से तो उसके बारे में विस्तारपूर्वक चर्चा करेंगे चैनल के माध्यम से। इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए सभी साथियों को तहे दिल से शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं अगली वीडियो में latest update के साथ। तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।